हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Bajrang wooden toys पे। सो गाइस, आज हम जा रहे हैं Khatu Shyam ji दर्शन करने के लिए और इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। जो भी भक्त अपनी गाड़ी से दिल्ली, Gurgaon, रेवाड़ी से जाना चाहता है तो इस वीडियो को ज़रूर देखें और मैक्सिमम शेयर करें। सो गाइस, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। कहां पर आप लोग खाना खा सकते हैं, कहां पर आप लोग अपनी गाड़ी को पार्क कर सकते हैं और कहां आप रुक सकते हैं। हमने Gurgaon से 10:30 बजे अपनी जर्नी स्टार्ट करी और पहला हॉल्ट हमने दिया होटल हाईवे किंग, जो कि शाहपुरा के अंदर है, लगभग 2 बजे। व्यू देखिए कितना अच्छा है, होटल के जस्ट सामने आपको ये पहाड़ भी मिल जाएंगे और रेस्टोरेंट और सर्विसेज बहुत बढ़िया है। मैं आप लोगों को यहाँ का मेन्यू कार्ड भी दिखा देता हूँ, आप पॉज करके इनके रेट्स वगैरह चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको रहने के लिए रूम्स भी मिल जाएगा जो कि 3500 रुपये है।
सो गाइस, यहाँ पर आप लोग फ़ोटो शूट वगैरह भी कर सकते हैं। यहाँ पर अलग अलग हर तरह के आपको ब्रांड मिल जाएंगे। चाहे उस तरफ अगर चाहें तो रूम्स भी मिल जाएंगे 3500 रुपये फॉर पर नाइट।
ठीक आधे घंटे का ब्रेक लेने के बाद हमने फिर अपनी जर्नी स्टार्ट कर दी और अब रुकेंगे सीधा Khatu Shyam ji.
सो गाइस, हर जगह आपको बोर्ड मिल जाएगा, Khatu Shyam ji 58 किलोमीटर आगे है।
और गाइस ये देखिए, यहाँ पर आपको महिंद्रा की मेजर जीप बहुत दिखने को मिलेगी। और ये देखिए, कुछ लोग तो गाड़ियों की डिग्गी में बैठकर भी जा रहे हैं।
रिंगस के मोड़ में एंट्री कर ली है।
Khatu Shyam ji हम पहुंच गए हैं और पार्किंग यहाँ पर लगा दी है। ये देखिए अलग अलग पार्किंग स्लॉट हैं यहाँ पर। फिलहाल पार्किंग नंबर 7 में हमें जगह मिली है, वहाँ पर गाड़ी लगाई है। और अब हम यहाँ से जाएंगे कोई धर्मशाला या फिर कोई गेस्ट हाउस देखेंगे, वहाँ पर नहा धो के फिर दर्शन के लिए जाएंगे। जगह जगह पर आपको ये चार्जिंग पोर्ट्स मिल जाएंगे, आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। सो गाइस, भीड़ बहुत ज़्यादा है, तो लगभग 1 किलोमीटर पहले ही गाड़ी को पार्क करवा लिया गया है। अब यहाँ से हम ई रिक्शा पकड़ के तोरण द्वार जाएंगे। और एक और इन्फॉर्मेशन शेयर कर दूं, जो लोग रेलगाड़ी से आना चाहते हैं, रेलवे स्टेशन के जस्ट बाहर निकलते ही 100 रुपये की टैक्सी मिलेगी और 50 मीटर की दूरी पर ही आप लोगों को एक ऑटो भी मिल जाएगा जो कि 50 रुपये लेगा और तोरण द्वार तक छोड़ देगा। सो गाइस, अब हम उतर गए हैं तोरण द्वार और तोरण द्वार से अब हमें पैदल ही यात्रा करनी पड़ेगी क्योंकि भीड़ बहुत है। तोरण द्वार से जस्ट 100 मीटर की दूरी पर ही राइट साइड के अंदर ही एक गली जाती है, वहाँ पर हमने ये गेस्ट हाउस लिया है, श्री काशी धाम अतिथि भवन। और मैं अंदर से भी आप लोगों को इसका रूम दिखा देता हूँ। 1400 रुपये के अंदर ये पड़ा है।
सो गाइस ये रूम है जो कि मेरे को मिला है 1400 रुपये के अंदर, देख सकते हैं। और वॉशरूम भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वॉशरूम है। सो गाइस अभी बज चुके हैं शाम के 6:30 बजे और नहा धो के हम दर्शन के लिए चल पड़े हैं।
साफ़ सफाई का बहुत ख्याल रखा जा रहा है। हर थोड़ी दूर पर आप लोगों को वॉशरूम्स मिल जाएंगे, पानी का अरेंजमेंट मिल जाएगा, पुलिस प्रशासन बहुत है यहाँ पर। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है मंदिर, पूरा सजावट फूलों के द्वारा की गई है। असली फूल हैं गाइस ये, हर तरफ राइट लेफ्ट साइड ऊपर की तरफ। एंटर करते ही एक अलग सी पॉजिटिव वाइब्स आने लगती है गाइस यहाँ पर। और ये है एग्जिट गेट, ये देखिए कितना अच्छे से सजाया हुआ है ये वाला गेट भी। बाहर निकलते ही बाज़ार है, आप लोग यहाँ पर परचेजिंग वगैरह कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए हमारे वाले ही थार, फाइबर ट्रैक्टर वगैरह भी बिक रहे हैं। जगह जगह पे मेले लगे हुए हैं। और ये देखिए रात को कितना अच्छा लग रहा है तोरण द्वार, सारी धर्मशालाओं पे लाइटिंग वगैरह कितनी अच्छी लग रही हैं। और ये है फिर अगली सुबह। अब हम यहाँ से तोरण द्वार से जाएंगे, सबसे पहले अपनी गाड़ी उठाएंगे और फिर बालाजी की तरफ, सालासर बालाजी जाएंगे। माहौल देखिए गाइस, लोग कितने उत्साह से डांस कर रहे हैं, कोई होली खेल रहा है।
तोरण द्वार से पार्किंग तक आने के लिए एक जने के लिए ई रिक्शा 50 रुपये लेगी और पार्किंग से गाड़ी उठा के अब हम सालासर बालाजी जा रहे हैं, जो कि मैं इसका पार्ट सेकंड के अंदर बताऊंगा। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरा चैनल और कोई भी आप लोगों को जानकारी चाहिए इससे रिलेटेड आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट सेकंड पार्ट में। Thanks for watching the video.